तो दोस्तो आने वाली एक महिने के अंदर हमें इंडियन सिनमा की तीन बड़ी फिल्में सिनमा घरों में देखने को मिलेगी पहली फिल्म है अल्लो अर्जुन की पुस्पादर आइस वही दूसरी फिल्म है राम चरन और जूनियर एंटी आर के ट्रिपल आर वही तीसरी फिल्म है पेन इडिया सुपरिश्टार प्रभास की फिल्म राधे श्याम तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि इन तीनोई फिल्मों के जो ट्रेलर है वो किस डेट पर रिलिज होने वाले हैं तो दोस्तो सबसे पहले ट्रेलर रिलिज होगा फिल्म पुस्पादर आइस का जिस फिल्म को डायरेक्ट किया है सू कुमार ने और इस फिल्म में अल्लू अर्जुन के साथ हमें देखने को मिलेगी रश्मिका मंदना बताना चाहूँगा दोस्तो पुस्पादराइस का जो ट्रेलर है वो रिलिज होने वाला है कल यानि कि 6 दिसंबर को जिस ट्रेलर को हिंदी, तमिल, तेलगो, मलियालम और कन्नाडा टोटल 5 भासाओं में रिलिज किया जाएगा पुस्पादराइस का जो हिंदी ट्रेलर है वो गोल्ड माइन टेले फिल्म से यूटूब चैनल पर रिलिज होगा वही दोस्तो दूसरी फिल्म का ट्रेलर आएगा उसका नाम है ट्रिपल आर ज्या दोस्तो जूनियर इंटियार, राम चरन, अजे देवगन और आलिया भट की फिल्म ट्रिपल आर जो की रिलिज होने वाली है साथ जन्वरी को और इस फिल्म का जो ट्रेलर है वो हमें देखने को मिलेगा 9 दिसंबर को जिया दोस्तो 9 दिसंबर यानि कि आज से सिर्फ 5-6 दिन बाद ट्रिपल र का ट्रेलर भी हिंदी, तमिल, तेल्गू, मल्यालम और कन्नाडा, टोटल 5 भाजाओं में रिलिज होगा, बताना चाहूंगा दोस्तों, एसस राजा मुली सर के फिल्म ट्रिपल र का जो हिंदे ट्रेलर है, वो रिलिज होगा टी सिरिज के ओवसल यूटूब चेनल, वही दोस्तों तीसरी फिल्म है, पेन इंडिया सुपर इस्ट राधे शाम फिल्म का जो ट्रेलर है, उससे रिलिज किया जाना है 17 दिसंबर को, जिया दोस्तों आज से 10-12 दिन बाद राधे शाम का ट्रेलर भी हिंदी, तमिल, तिल्गु, मल्यालम और कन्नाडा पाँच भासाओं में रिलिज होगा, बात की जाए कि राधे शाम का हिंद ट्रेलर को मिलते है, बाकि दोस्तों आप किस ट्रेलर को देखने के लिए सबसे ज़्यादा एक्साइटेट है, ट्रिपल र, पुस्पा या राधे शाम कमेंट करके जरूर बताए और आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें